टोटल दो तरह के इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स होते हैं। एक जो होता है उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोलिटिक सेल और जो सेकंड है उसको हम कहते हैं Galvanic Cell. तो आज हमने पढ़ना है Galvanic Cell. अब Galvanic Cell के लिए ज़रूरी है कि हमें आपको थोड़ा सा ना हमें ये पता होना चाहिए कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन क्या होता है। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन ऐसा रिएक्शन होता है जो कि खुद ब खुद हो। स्पॉन्टेनियस रिएक्शन कौन सा होता है? ऐसा रिएक्शन जो कि खुद ब खुद हो। ओके जी, अब हम आते हैं Galvanic Cell की डेफिनेशन की तरफ। Galvanic Cell एक ऐसा सेल है जिसमें नंबर 1 स्पॉन्टेनियस रिएक्शन होता है और नंबर 2 इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, पैदा होती है। ऐसा सेल नहीं है कि जिसमें इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम हो, यूज हो, बल्कि ये एक ऐसा सेल है जिसके अंदर इलेक्ट्रिसिटी पैदा होती है। यानी कि हम अगर इन शॉर्ट बात करें कि ये एक ऐसा सेल है जिसमें हम केमिकल एनर्जी यूज करते हैं और उससे हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं। अगर हम इसके कंस्ट्रक्शंस की बात करें तो जो Galvanic Cell है वो बेसिकली दो सेल पर मुश्तमिल होता है। एक सेल जो लेफ्ट, इनके कहते हैं लेफ्ट हाफ सेल, और ये जो सेल है इसको हम कहते हैं राइट हाफ सेल। दो सेल्स हो गए। अब इन दो सेल्स को जो चीज जोड़ती है उसको हम कहते हैं salt bridge. Salt bridge basically क्या करता है, वो इस पूरे दोनों जो हमारे पास हाफ सेल्स हैं इनके अंदर जो हमारे आइंस हैं उनको बैलेंस रखता है ताकि ये जो रिएक्शन होता है वो कैरी ऑन रहे। ये एक स्पेशल किस्म के मटेरियल से मिलकर बना होता है जो कि यहाँ से आइन अगर इस लेफ्ट राइट हाफ सेल में ज़्यादा हो जाए तो यहाँ से आइन चले जाएंगे इधर जो हमारे पास लेफ्ट हाफ सेल है। अगर लेफ्ट हाफ सेल में आइन ज़्यादा है तो यहाँ से मूव करके वापस राइट हाफ सेल में आ जाएंगे, जिससे क्या होगा, एक फ्लो जो होगा वो इक्वल, जो आइंस हैं वो इक्वल रहेंगे, जिसे कहते हैं इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी कायम रहेगी। ठीक हो गया जी, ओके। ये इसकी कंस्ट्रक्शन है। अच्छा, अब इस कंस्ट्रक्शन में अगर हम बात करें इलेक्ट्रोड्स की, तो इलेक्ट्रोड जो लेफ्ट है ये जिंक का इलेक्ट्रोड बना होता है, जिंक की एक मेटल होती है, और राइट में कॉपर की मेटल यूज होती है। ठीक हो गया। अब इन दो मेटल्स को आपस में जोड़ देते हैं हम इलेक्ट्रिक सर्किट के जरिए। ठीक हो गया। और यहाँ पे ये जो V लिखा हुआ वोल्ट, यहाँ पे कोई भी आउटपुट लगा सकते हैं, लाइक इसकी जगह हम कोई बल्ब लगा सकते हैं, कोई मीटर लगा सकते हैं, तो कोई स्टॉप वॉच लगा सकते हैं जो, या कोई भी घड़ी है वो यहाँ पे आपको उसका आउटपुट देगी, यानी कि जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी उसकी मदद से यहाँ पे जो बल्ब है वो जलने लग जाएगा, या कोई स्टॉप वॉच है या इलेक्ट्रिक हमारे पास जो रिस्ट वॉच होती है वो होगी, वो यहाँ पे चलने लग जाएगी, अपनी उसकी वर्किंग जो है वो परफॉर्म करेगी। ओके, अब यहाँ पे हम समझते हैं एक और चीज़ जो बताना ज़रूरी है, जिस तरह का जो Galvanic Cell है उसके अंदर जिस मेटल का इलेक्ट्रोड होगा उसी मेटल का यहाँ पे जो सोल्यूशन होगा, सोल्यूशन मीन उस का जो साल्ट है पानी में डिसॉल्व होगा। एक यहाँ पे जो पानी है, वाटर है, उसके अंदर जो साल्ट कौन सा होगा, जिंक सल्फेट। जिंक मेटल बनी हुई है तो जिंक सल्फेट होगा। यहाँ पे देखें कॉपर मेटल है तो इसके अंदर जो सोल्यूशन होगा वो क्या होगा, कॉपर सल्फेट है, कॉपर सल्फेट सोल्यूशन होगा। ओके जी, अब यहाँ पे एक जगह जिंक है, एक जगह क्या है, कॉपर है। इन दोनों में से ना जो जिंक है उसकी ऑक्सीडेशन पोटेंशियल ज्यादा है, यानी कि वो कंपेयर टू कॉपर ज्यादा जल्दी जिंक जो है वो ऑक्सीडाइज हो जाती है। इस वजह से यहाँ देखिएगा जिंक जब ऑक्सीडाइज, ऑक्सीडेशन क्या होती है पहले आपको ये पता होना चाहिए। ऑक्सीडेशन क्या है, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का लूज हो जाना किसी एटम से, तो उसको कहते हैं ऑक्सीडेशन। अब यहाँ पे ये जिंक सॉलिड थी, इसने क्या किया, ऑक्सीडेशन शो की। जैसे ही ऑक्सीडेशन मतलब इलेक्ट्रॉन लूज किया तो ये जिंक यहाँ सॉलिड से वापस इसके अंदर ये जो सोल्यूशन उसमें शामिल हो जाएगी, वो सोल्यूशन का पार्ट बन जाएगी। अब वो जो दो इलेक्ट्रॉन हैं वो कहाँ जाएंगे, वो इस इलेक्ट्रिक यहाँ से होते हुए ये अबव जो सर्किट है यहाँ से जाएंगे और यहाँ से इस तरफ ये जो हमारे पास कॉपर का है इलेक्ट्रोड इधर पहुंचेंगे और यहाँ पर जो कॉपर आयनिक फॉर्म में मौजूद होगी वो क्या करेगी, वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेगी और वापस सॉलिडिफाई होती जाएगी। यानी कि हुआ क्या, यहाँ से जो मेटल है वो डिसॉल्व होती जा रही है सोल्यूशन के अंदर और यहाँ से जो सोल्यूशन के अंदर मेटल आयन है वो वापस किस में कन्वर्ट होता जा रहा है, मेटल के अंदर, और इलेक्ट्रोड के साथ चिपकता जा रहा है। अब यहाँ पे बात करें कि एनोड कौन सा होगा और कैथोड कौन सा होगा। आपको सबसे पहले एनोड की डेफिनेशन में भी आपके माइंड में ये हो, एनोड वो इलेक्ट्रोड होता है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और कैथोड वो इलेक्ट्रोड होता है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है। तो ये डेफिनेशन जो आपके माइंड में है ये गलत है, ये this is very wrong definition of anode और कैथोड। सबसे इंपॉर्टेंट जो डेफिनेशन और आपके माइंड में आज से हमेशा आपने रखनी है वो क्या है, anode is an electrode where oxidation takes place. Anode वो इलेक्ट्रोड है जिसके ऊपर ऑक्सीडेशन होती है। इसलिए अब यहाँ दोनों में देखें ऑक्सीडेशन कहाँ पे हो रही है, जिंक के ऊपर हो रही है, इसलिए जिंक के ऊपर क्या होगा, जिंक को हम कहेंगे कि ये एनोड है और जो कॉपर है यहाँ पे देखिएगा रिडक्शन हो रही है कि कॉपर आयन जो है वो दो इलेक्ट्रॉन ले रहा है, यानी कि गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, इस वजह से यहाँ पे रिडक्शन हो रही है। अब हम इसकी अगर हम बात करें चार्जेस की, तो यहाँ पे देखें एनोड के ऊपर नेगेटिव चार्ज क्यों है और कैथोड के ऊपर पॉजिटिव, इसलिए एनोड के ऊपर नेगेटिव चार्ज है because यहाँ पे कंटिन्यूअस प्रोडक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रही है, यानी कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स प्रोड्यूस होते जा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन ज़्यादा है मतलब इस यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स क्या है ज़्यादा है, यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहे हैं, यहाँ पे तो यूज हो रहे हैं ना, ख़त्म हो रहे हैं। तो इस वजह से यहाँ क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स की कंसंट्रेशन ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर क्या चार्ज होता है नेगेटिव, इस वजह से यहाँ ये वाला जो एनोड है इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है और वो एनोड भी है, क्यों? क्योंकि इस इलेक्ट्रोड के ऊपर ऑक्सीडेशन हो रही है, ठीक है। और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की क्योंकि कमी है कैथोड के ऊपर, इस वजह से इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और यहाँ पे रिडक्शन हो रही है, इस वजह से इसको हम कैथोड भी कहते हैं।